इसमें डाले है एक चम्मध सूजी और एक चम्मध मैदा पताने हैं कि कभी पीजा नहीं बनाया और अच्छा बनेगा तो मैं शेयर कर दूंगी यह वीडियो सबसे और इसमें डालोंगी मैं थोड़ा सा इनो लिए इनो क्योंकि मेरे पास नहीं है बेकिंग पॉडर मिल गज़ा है इनो कम्रेट वाइब अब दिमारों कि य्ज़ाइब देल पानी पानी चछे एंडरे पानी पानी शुजाए अब आटा पपानीकिया सवत्टा फ्रबाल गूथ कि तरीके निश्य गूदने से पहले यहां पर मिला नहीं वाली शॉप पर भाहर चीज लेने के लिए तो बाहर हम लोग बिलकुल भी नहीं निकल गए लेकिन आज मैं चीज लेने उनको भेज दिया है वैसे मास्क लगा कर गए हैं और आते ही मैं उनको कपड़े भी चेंज करवा दूंगी और इसके साथ साथ धो अब भी गए हैं तो नहाएंगे तो नहीं लेकिन बाकी मैं उनके कपड़े दुला दूंगी हो सकता है कि नहाने के लिए उनको बोलू नहां भी लें लेकिन कपड़े ज़रू करवा दूंगी अब मैं इसको अच्छी तरह से गूंद रही हूं आज इतने दिन से से लेकितने इसरेट अने कपड़े लगा धूंगी यी मिर्ची है फोल भी सिरेटी यह सब कुस वखंड टाव लाट है's एकिन Alber लेकिरा काता है धुद हो फ्राय के जानिए अर इसके वाद को मैंने भूना बनाउंगी नमक मिर्च थोड़ा धनिया और इसके उपर फिर में पीजा सॉस ने लगा दिया है इस पर बटर अच्छे तरीके से अब मैं लगाँगी इसके ओपर पीजा सॉस सब्जियों का थोड़ा समय सॉटे कर दिया हूँ ताकि सब्जियां कच्छी कच्छी ना लवें कर दिया है सॉटे निकों टीवी की वॉल्म बन कर दो ताकि यह प्याज इद्दम कच्छी कच्छी लगती है और मैंने पीजा बेस पर सॉस लगा लिया है अच्छी तरह से और इस पर बटर मैं किनारे किनारे पर लगाँगी थोड़ा सा ताकि यह चिपके नहीं और अच्छी कि अच्छी तरह से पक जाए तो यहां पर मैंने चीज अच्छी तरह से इसकर डाल दिया है राद भी घराब हो गए मेरे अच्छी तरह से यहां पर मैंने इस पर लगाँगी वेजिटे बस जो कि जो कि मैंने सौटे किया है पीज़ा तयार है मैंने इस पर चीज़े नहीं है वैसी खालो पच्छा तुछी खाले क्या रहा है कि बन गया हो गया तयार मैंने भुल आफ दो आपक्का रहा है तो तुमें ही पता इसको पका लेजिया है तो तो जगह इसनी का मैंने इतने कर दिया है रेडी अब इस पर मुझे इसको अभी पक्कने के लिए डालने मैं थोड़ा सा चीज और दिखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है अब यह कड़ाई मैंने रख दी हाँ पर अब मैं गैस जलाऊंगी और कड़ाई टेज पर पहले कड़ाई को कर दोंगी अच्छी तरह से गरम और यह कड़ाई अच्छी तरह से गरम हो जाएगी फिर इस पर मैं यह प्लेट पर यह पर पानी जोड़ाई जोड़ा निकलती रहे वरना भाप का पानी बनकर पीज़े पर गिरता रहेगा जोड़ी कुली चोड़ दिया नीचे से उसको फ्लेम बिलता रहेगा फ्लेम बिल्कुल जीरो पर करना है मुझे वह था रेडीमेट बेस जो पीज़ा यहां पर दिखाया था इसमें मैंने डाला था आर्टा सूजी और मैदा एक चमच और इस पर मैंने डाल दिया है चीज स्प्रेड कर दिया है और वेजीटेबल भी बिल्कुल कर दी है और अब यह बेस मेरा खुद का बनावा है हैंडमेड है और इसके बाद में यह वाला पीज़ा ब जावीIST है और इसके बाद यहां पर तोड़ा सा retrouve मशाला लिजेंगी मश्याला स्प्रेड जाहरें इसके एन चांत मसाला हलिकर बहुलों मैं मर भाहा जावी दिया हुआ सेतार में पीन की पर यहराए है आधकि यह भी दिशार्त में दोना निणे है और दोल्ठास सबस्तं काली मिच भूल गई बहुत सारी कहां रख्यों है मैंने याद नहीं है को काली मिच की बहुत जरूरत है तो नहीं मिली तो कोई बात नी चलो पीज़ा जब यह बन जाएगा तब मैं आपको निकाल कर दिखाऊंगी काड़ाई में एक बन रहा है तबे पर तो मैं तबे वाले क तरीके से ऐसे इसको इससे ड़क दूँगी में और पर पकाएंगे पीज़ा पक चुका है पूरी तरह से अब हम इसको निकालेंगे निकाले कैसे इसको चिंटे से निकल जाएगा भीए इसको चिंटे से बन गया अ पीज़ा कैसा बना निकूँ टेस्टी कितना टेस्टी और काव्य तुझे कैसा लगा इसको गंदर लगा तुमें कैसा लगा इसको पसंद ही नहीं है मार्केट में भी नहीं खाती पीज़ा कुछ नहीं खाती तो मार्केट में नहीं खाती वेज़ेबल निकाल की फेक देती है बस वह खाते है पीज़ा बेस यह पीज़ा मैंने बनाया फर्स टाइम जो की बहुत जादा टेस्टी बना बच्चों को भी अच्छा लगा मुझे भी सबको अच्छा लगा कर दो क्रच्छ लग रहा है क्रच्छ निकाल दो वह बहुत है था मैंने फर्स टाइम नहीं निए और पीज़ा बेस मैंने खुद भी बनाये थे और एक पीज़ा बेस में लेकर आई थी व्याने का कि जो मैं खुद बना रही हूं क्या पता वह अच्छा नहों खराब बहुत जादा टेस्टी और यमी बने और जो बाहर से पीजा बेस लेका रही थी वह वला पीजा बहुत अच्छा बना तो अब यह रेसेपी देखिए ट्राइ कीजिए अगर आपके घर में अवन है तो बहुत अच्छी बात है अवन से बन जाएगा और नहीं भी है कड़ाई से अवना तो किसी से भी आप आराम से ये पीजा बना सकते हैं पीजा कैसा बना था तो अधो आपके चिर्म का और यह अगरा तेस्टी नी लगा यह कैसा जवाब है और यह यह टेस्टी लगा लेकिन मुझे क्या पता है लिको पीजा कैसा लगा लिको को पता है लुए लगी तो जा आसकल पान तरशी पेस हो लिए रगा यह बनाई अफो हुआ मुझे यह अच्छे लिए ईरना हुआघस फैस प successfully यह लगने ओर वाप तो आप भी इसी रेसिपी से पीज़ा बनाईए और कैसा लगा मुझे बताईएगा कमेंट करके जरूर